कहते हैं एक बार पूरु प्रधान मंत्री अटल विहरी वाजपई ने कांशी राम जी को राश्पती बनने का प्रस्ताव भिया था लेकिन मानेवर कांशी राम ने ये प्रस्ताव ठुकरा दिया उन्होंने कहा कि वो राश्पती नहीं बलकी प्रधानमंती बनना चाते हैं जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी का नारा देने वाले कांशी राम सत्ता को दलितों की चोखट तक लाना चाते थे वे राश्पती बनकर चुपचा पलक बैठने के लिए तैयार नहीं हुए लेकिन वाजपई ने कांशी राम को राश्पती क्यों बनाना चाहा वाजपई ऐसा क्यों चाते थे कि अगर कांशी राम राश्पती बन जाएंगे तो उनके लिए आसानी होगी राज्जती में जब किसी की बहुत ज़्यादा तारीफ की जाती है या उसे खुश किया जाता है तो जानकार मान लेते हैं कि उस आदमी का कद घटने वाला है जानकारों ने इस किसे को भी सी नजर से देखना चाहा था लेकिन कई लोग ये मान रहे थे कि असल में वाजपई काशी राम को पूरी तरह से समझ ही नहीं पाए थे क्योंकि अगर वो समझ जाते तो उन्हें ऐसा ओफर देते ही नहीं काशी राम को राश्पती बनने का ओफर मिला लेकिन उन्होंने ठुकरा दिया इसे ठुकराने के पीछे उनका लक्ष साफ साफ देखा जा सकता है वो सद्यों से गुलाम समाज को सत्ता के सबसे उचे पद पर बैठाना चाते थे वो जानते थे कि सरकार में सिर्फ प्रधानमंत्री ही ऐसा पद होता है जो सबसे ताकतवर होता है वो समझते थे कि राश्पती का पद एक रबर स्टेम से ज्यादा कुछ नहीं होता और वो राश्पती बनकर कभी अपने लोगों का भला नहीं कर पाएंगे उन्हें नोक्रिया नहीं दिला पाएंगे, उन्हें सिक्षा नहीं दिला पाएंगे उनके लिए अच्छे कानून नहीं बना पाएंगे, संसाधनों पर उनकी हिस्सेदारी नहीं दे पाएंगे, राश्पती बनकर वो ज़्यादा कुछ नहीं कर पाएंगे और यही वज़य थी कि वो सत्ता के पावर सेंचर में बैखना चाते थे, वो दलितों को राश्पती के सबसे उचे ओधे पर देखना चाते थे मायवती के रूप में एक हद तक उन्होंने अपने इस लक्षक को हासिल भी करके दिखाया यूपी यानि जो हिंदी पट्टी का सबसे बड़ा सूबा है वहाँ उन्होंने एक दलित महिला को मुख्यमंत्री बना दिया यह किसी चमतकाल से कम नहीं था काशिराम पर आरोप लगे कि वो किसी गड़बंदन को लेकर वफादार नहीं रहते वो किसी से भी गड़बंदन कर देते हैं ऐसा उन पर कई बार आरोप लगा उन्होंने कॉंग्रेस बीजेपी और समाजवादी पार्टी से समझोता किया और फिर उन खुद ही उस समझते को तोड़ भी दिया लेकिन असल में काशिराम इन समय के साथ में समय के हिसाब से जो गड़बंदन हो रहा था वो तो सिर्फ समझोता ही था क्योंकि उनका असल गड़बंदन तो उनके लक्षा के साथ था वो सत्ता को गुरु के लिए यानि मास्टर की कहते थे कि वो सभी जो भी समझाय है उनको हल करने की मास्टर की है मास्टर चाबी है और उसको हासिल करने के लिए जो ये लोग है जो ये दल है इनके साथ जो गड़बंदन करना पड़ रहा है वो समय की जरूरत है और वो लक्षय नहीं है लक्षय था सत्ता के केंद्र यानि पावर सेंटर में किसी दलित व्यक्ति को बिठाना और उन्होंने अपने लक्षय की खाती रही ऐसी जो गड़बंदन है वो किये समय के इसाब से मनेवर काशिराम ने अपने एक इंटर्वियू में इस बारे में जवाब दिया थो उन्होंने कहा था मैं उन्हें यानि राजनितिक दलों को खुश करने के लिए ये सब यानि राजनितिक संगर्श नहीं कर रहा हूँ यानि वो साफ साफ कह रहे हैं कि मैं उन लोगों को खुश करने के लिए गडबंदन कर रहा या तोड़ नहीं रहा हूँ बलकि मैं अपने लक्षय के प्रतीमांदार हूँ और अपने लक्षय को पूरा करने के लिए ये गडबंदन जो की समय की जरूरत है उसको कर रहा हूँ अपने राजनितिक और समाजिक संगर्ष के दोरान मानेवर काशिराम ने ब्राह्मन वाद से प्रभावेत या उससे जड़ी हर चीज को बेहत तीके शब्दों में विरोध किया था अब जानते हैं वो तीके शब्दों में विरोध करने के लिए जाने जाते हैं फिर चाहे वो मातमा गांदी हो, राजनितिक दल हो, मीडिया हो या फिर खुद ही दलित समाज के वे लोग जिने काशिराम चमचा कहते थे उनके मुताबिक ये चमचे वे दलित नीता थे जो दलितों के सोतंतरता संगर्ष में दलित संगर्षनों का साथ देने के बजाए पहले कॉंग्रेस और बाद में भाजपा जैसे बड़े राजनितिक दलों में मों के तलाश रही थे काशिराम और उनकी विचारधारा को मानने वाले लोग कहते हैं कि इन जैसे निताओं ने दलित संगर्ष को कमजोर करने का काम काम्याबी से किया है वे अपनी किताब चमचा युग में काशिराम के जो ये चमचा जिनको वो कहते हैं वो इस बारे में लिखते हैं अपनी चमचा युग में और इसके लिए वो गांधी और कॉंग्रेस पार्टी को जिमेदार ठेराते हैं उन्होंने लिखा है कि अंबेटकर की दलितों के लिए प्रथक निर्वाचन मंडल की मांग को गांधी ने दबाव की राज़्टिती से पूरा नहीं होने दिया और पूना पैक्ट के फलसोरूप आगे चल कर संयुक्त निर्वाचन मंडलों में उनके चम्चे खड़े हुगे काशिराम का मानना था कि जब जब दलितों का कोई आंदोलन मनुवाद को गंभीर चुनोती देने के लिए तयार हो जाता है तब तब ब्रहमनवादी साजिश रसते हैं और जब वो सीधी लड़ाई में दलितों को नहीं हरा पाते तो फिर अपने चम्चे खड़े कर देते ह काशिराम ने लिखा है और जार दलाल पिछु अत्वा चम्चा बनाया जाता है सचे खरे योधा का विरोध करने के लिए जब खरे और सचे योधा होते हैं तो चम्चो की मांग तब ही होती है जब कोई लड़ाई कोई संगर्ष और किसी योधा की तरफ से कोई खत्रा नही होता तो चम्चो की जरूरत नहीं होती उनकी मांग नहीं होती प्रारंब में उनकी उपेक्षा की गई किन्तु बाद में जब दलित वर्गों का सच्चा नेत्रतों सशक्त और प्रबल हो गया तो उनकी उपेक्षा नहीं की जा सकी इस मुकाम पर आकर उची जाती के हिंदो को ये जरूरत महसूस हुई कि वे दलित वर्गों के सचे नेताओं के खिलाफ चम्चे खड़े करें। बीजेपी को हरा दिया, मिले मुलायम काशीराम हवा हो गए जैशीराम जैसा नारा दिया और इतनी सशक्त आवाज वो बनकर उठकड़े हुए। कि हिंदुत्व की भावना को आगे बढ़ाया, ये बात वाजपई के बयान से आप समझ सकते हैं। और दलितों को सत्ता से दूर रखा जा सके और जो रबर स्टेंप यानि आप जैसे देखे रामनात कोविन को दलित होते हुए या फिर द्रोपदी मुर्मू को आदिवासी होते हुए उन्होंने राश्पती बनाया। उससे कितना बदला हुआ है उसका अंदाज आप लगा सकते हैं। और यही वज़त थी कि मानेवर कांशिराम साहब ने वो राश्पती पद छुकरा दिया। उन्होंने कहा कि मैं सत्ता में जाऊंगा तो प्रधानमंत्री बनूंगा राश्पती में नहीं बनना चाहता। आपको उनके थोड़े जीवन के बारे में बता देते हैं कि कैसे वो बाबा साहब के प्रती अपना रूप करते हैं। ओर इसी दौराण जयनती पर सारजनिक छुटी को लेकर एक संघर्ष होता है जो दीना भाना है उनके साहत संघर्ष होता है छुटी नहीं देती जिसके बाद बाबा साहब द्युक्राइम बेटकर की जयनती को मनाने को लेकर जब आढ़ जाते हैं तो फिर उन्हों उन्हें नोकरी छोड़नी पड़ती है और मानेवर काशिराम साहिब दीना भाना और डीके खोपरडे के साथ में मिलकर वो लोग अपने मिशन को आगे बढ़ाते हैं उन्होंने नोकरियों में लगे अनुसूचित जातियों, जन जातियों, पिछडे वर्ग और अल्प संखिकों के साथ मिलकर बैकवर्ड और माइनरिटी कम्मूनिटीज एंप्लाइज फेडरेशन यानि बामसेफ की स्ताफना की ये संगठन आज भी सकरी है और देश भर में दलिट जागरुकता के करेकर मायोजित करता है लेकिन दरजन भर टुकडों में बढ़ चुका है 1981 में काशिनाम साहब ने दलिट सोशित समाज संगर समीती की शुरुवात की थी जिसे DS4 का नाम दिया जाता है और 1984 में बहुजन समाज पारटी यानि BSP का गठन किया और आगे चलकर उन्होंने मायवती जी को उत्तर प्रदेश की पहली दलिट महिला मुख्यमंत्री बना दिया ये बहुत बड़ी बात है भारत की राजनिती में जिसमें जाती प्रदानता है जहां जातियों से बहुत कुछ तया होता है वहाँ एक दलित महिला का सबसे बड़े सूबे की मुख्यमंत्री बन जाना अपने आप में किसी बहुत बड़े चमतकार्स के जैसा था ऐसा देश में पहले कभी नहीं हुआ था कि इतने बड़े सूबे में कोई दलित व्यक्ती मुख्यमंत्री बना हो इस पूरे सफर में काशिराम साब ने लाग ओ लोगों को अपने साथ जोड़ा इसके लिए सेक्डो किलोमेटर साइकल दोलाई उन्होंने साइकल यात्रा की पैदल माच किये मीलो पैदल चले ऐसे भी मोके आये जब उन्होंने फटी कमीज पहन कर भी दलितो की अगवाई की उन्हें ज्यादा तर नीली या फिर सफेद कमीज के अलावा शायद ही किसी और रंग के कपड़े में देखा गया हो बहुती साधा जीवन था उनका 90 के दशक के मध्य तक मानेवर काशिराम साहिब की जो हालत है वो थोड़ी बिगडने लगी थी इंकी वर दिन रात मैनेट कर रहे थे लगातार आंदोलन कर रहे थे यात्राई कर रहे थे लोगों से मिल रहे थे और सौ ⁃त वर उस सीध्यान नहीं तो नहीं दे पा रहा थे उन्हें कुँआँ के साथ-साथ बलड प्रेशर की भी समस्या हो गई थी और और 1994 में उन्हें दिल का दोरा पड़ा था, बहुत जादा स्टेस में रहते थे जिसे उनको हार्ट अटेक आ गया, और फिर 2003 में उन्हें ब्रें स्ट्रोक हो गया था, और ब्रें स्ट्रोक होने के बाद उनकी पूरी की पूरी जो लड़ाई थी वो रुक गई और वो आंदोल से परे हो गए क्योंकि शरीर उनका साथ नहीं दे रहा था, लगातार खराब होती सेयत ने 2004 तक उन्हें सारजनिक जीवन से दूर कर दिया, बहुत ज्यादा बिमार हो गए थे और आखिरकार 9 अक्टूबर 2006 को दिल का दोरा पड़ने से ये दलितों का जो मसीहा था, नहीं हो पाया है, मानेवर कांशिराम ने केवल एक व्यक्ति के लिए कुछ नहीं किया, उन्होंने उस व्यक्ति को कुछ भी नहीं दिया, और वो व्यक्ति थे खुद, यानि उन्होंने अपने लिए कभी कुछ नहीं किया, कभी कोई संपती नहीं जुटाई, कभी कोई पर परिवार के सदस्चों की मृत हो गई तब भी वो अपने घर नहीं गए इतना डेडिकेशन था समाज के लिए कि मैं परिवार के पास जाओंगा ही नहीं अब मुझे सिर्फ समाज के लिए काम करना है परिवार के लोग भी जब कभी उनसे मिलने आये तो उन्होंने मना कर दिया उनको लेने के लिए भी आये तो जाने से मना कर दिया उनकी मा भी आयी ति तब भी उन्होंने मना कर दिया कि मैं अब नहीं आऊंगा उस घर में अब ये समाज ही मेरा घर है और इसी के लिए मुझे काम करना है दुनिया में ऐसे राजनितिक व्यक्ति तुवर विरले ही हुए हैं बहुत रेर आपको देखने को मिलेगा कि ऐसे व्यक्ति जितने इतना समरपन हो इतना त्याग हो व्यक्ति अपने समाज के लिए आ गया हो ऐसे उधरन बहुत कम आपको देखने को मिलेंगे जिन का एश्वाराम उन्हें मिलता लेकिन उन्होंने राजपती भवन की शाही बग्गी की जगे साइकल को चुना और अपने लोगों को जगाने का काम किया बाबा साहिब के कारवां को आगे बढ़ाते हुए बहुचनों को राजणितिक रूप से एक ताकत के तोर पर स्थापित क्या ऐसे महानायक को हम सलाम करते हैं मनवर काशिराम की जिन्दगी पर उनके काम पर आधारित ये वीडियो आपको कैसा लगा इस पर अपनी राय दें आप मनेवर के बारे में अगर और कुछ बाते जानते हैं तो कमेंच करें आप से अपील है कि बहुचन मीडिया को ताकत करवादी पत्रकारिता करने वाले मीडिया संस्थान स्थापित करने हैं तो थोड़ाई सी आपको मदद जरूर करनी पड़ेगी आप से अपील है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमें तमाम सोशल मीडिया हैंडल्स पर फोलो भी जरूर करें मेरा नाम सुमिछ चौहा